हेलो एवरीवन, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Alok Bajpai. आप लोग जुड़ चुके हैं इस समय इंडिया के नंबर 1 स्टडी चैनल वाईफाई स्टडी पर, और आप लोग इस समय जुड़े हुए हैं wifi study studios official YouTube channel पर। जैसा कि आप लोग जानते हैं, हमारी क्लास रेगुलर तरीके से मॉर्निंग में 9 AM पर होती है, लेकिन कुछ टेक्निकल समस्या की वजह से क्लास 9 AM पर नहीं हो पाई, इसीलिए ये क्लास आपकी हो रही है अब 5:30 पर। तो एक बार सभी का सभी विद्यार्थी जितने लोग भी हमारे साथ जुड़े हुए हो वो सभी लोग एक बार बच्चे सेशन को शेयर जरूर कर दीजिए फटाफट से। भाई जितने भी विद्यार्थी हमारे साथ जुड़े हुए हैं एक बार फटाफट से आप सभी लोग सेशन को शेयर कर दीजिएगा, सेशन को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को फटाफट से आप सभी लोग बच्चे सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं हम लोग बेहतरीन तरीके से हम लोग शुरुआत करते हैं। तो एक बार सभी विद्यार्थी यार शेयर कर देंगे सबसे पहले, और अनअकैडमी लर्नर ऐप पर मुझे जरूर फॉलो करेंगे। अनअकैडमी लर्नर ऐप पर जब आप मुझे फॉलो करते हैं तो मेरी हर एक क्लास का नोटिफिकेशन आप लोगों को जरूर मिलता है, तो मेरी क्लास का नोटिफिकेशन भी मिलेगा अगर आप लोग मुझे फॉलो करेंगे। ठीक है भाई, सभी लोग फॉलो करेंगे alok kumar bajpai के नाम से। और किसी भी कोर्स का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं अनअकैडमी पर, AB sir 10 code का प्रयोग करें, चाहे वो आइकॉनिक है या प्लस है। आइकॉनिक में आपको हर एक चीज़ में प्रायोरिटी मिलती है, ये आपको याद होना चाहिए। और कोई भी प्रश्न पूछना है तो अनअकैडमी लर्नर ऐप पर एक नया टैब है आस्क का डाउट बाय अनअकैडमी, तो आप लोग यहाँ पर कोई भी प्रश्न आप सभी लोग पूछ सकते हैं। इमेज फॉर्म में क्वेश्चन क्रिएट कीजिए और सेंड कीजिए। ठीक है, ये एक बहुत जबरदस्त तीनों कैटेगरीज में, railway, बैंक एंड SSC, तीनों कैटेगरीज में एक टेस्ट हो रहा है 20 तारीख, 20 फरवरी को। और ये टेस्ट भैया 10 बजे होगा बैंक का सुबह, 2 बजे दोपहर में SSC का और शाम को 5 बजे railway का। इनरोलमेंट आवश्यक है according to syllabus, according to exam. आपका ये टेस्ट एकदम बृहद टेस्ट किया जा रहा है। प्राइस आप लोग देख सकते हैं, लैपटॉप है, बहुत सारे फोन्स हैं, बहुत सारे यहाँ पर ब्लूटूथ हेडफोन भी हैं, और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं फ्री सब्सक्रिप्शन है, अमेजन के बहुत सारे गिफ्ट वाउचर्स हैं। तो आप सभी लोग AB sir 10 code लगा करके इसमें इनरोलमेंट कर लीजिएगा। ठीक है, कोई भी टेस्ट सीरीज फ्री में आप लोग ले सकते हैं। यहाँ पर रेज हैंड का प्रयोग जरूर कीजिए जब भी आप अनअकैडमी लर्नर ऐप पर क्लास करते हैं, तो आप सभी लोग रेज हैंड का प्रयोग भैया जरूर करोगे। ठीक है भाई, याद रहेगा, क्लियर है? सारे लोग मेरी बात समझ में आ रही है भाई? क्लियर है भैया? चलिए आगे बढ़ते हैं। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो प्यारे विद्यार्थियों, बहुत बेहतरीन एक आपके लिए है कि सब्सक्रिप्शन लेने का तरीका क्या है। मनचाहा ड्यूरेशन सेलेक्ट किया, रेफरल कोड AB sir 10 लिखा, प्रोसीड टू पे कर दिया, हो गया भाई सब्सक्रिप्शन। मेरे टेलीग्राम ग्रुप से सभी लोग जुड़ सकते हो, GS/GK by Alok sir. और ये हमने अभी आपको दिखाया ही था। 13 तारीख को सभी लोग सुबह 9:30 बजे मेरे साथ जरूर जुड़िए और बेहतर तरीके से जुड़िए भाई।
आप सभी लोग, ठीक है, 13 तारीख को आप सभी लोगों को जुड़ना है। chsl का हम लोग धमाकेदार प्रिपरेशन कराने वाले हैं, तो 9:30 बजे only on wifi study studios, यहाँ पर आप जुड़े हुए हैं, इसी चैनल पर जुड़ना है आप लोगों को, ठीक है। पहला सवाल है भैया, फटाफट आंसर कीजिएगा। भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान किस राज्य में है? भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान जो है ये किस राज्य में है? आंसर क्या हो? देखो भाई, बहुत बढ़िया सवाल है। कभी भी अगर सब्जी अनुसंधान संस्थान की बात करेंगे तो यह बनारस में है, इसको हम लोग वाराणसी बोलते हैं, बनारस में। और ये आपका उत्तर प्रदेश बनारस में हो जाता है, याद होना चाहिए। बनारस भैया गंगा नदी के किनारे स्थित है, याद होना चाहिए। बनारस से मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं। लखनऊ की बात करेंगे, चौधरी चरण सिंह एयरपोर्ट लखनऊ में। बनारस एयरपोर्ट का नाम अगर पूछा जाएगा तो लाल बहादुर शास्त्री इंटरनेशनल एयरपोर्ट। कानपुर गंगा नदी के किनारे स्थित है, ठीक है भाई। कानपुर किस नदी के किनारे स्थित है आपको याद होना चाहिए। कानपुर जो है वो आपका बच्चे गंगा नदी के किनारे स्थित है, ये पॉइंट आपको क्लियर होना चाहिए, ठीक है भाई, क्लियर है। अब दिल्ली की बात करते हैं। दिल्ली को 69th amendment से एनसीआर डिक्लेयर किया गया। एनसीआर दिल्ली को 69th amendment से डिक्लेयर किया गया था। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, near which one of the following cities are, लिखा हुआ है पालिताना टेम्पल। ये पालिताना टेम्पल भैया कहां पर है? क्या सही आंसर होगा? फटाफट आंसर कीजिए सारे लोग फास्ट। पालिताना टेम्पल जो है ये भाई आपका कहां पर है? फास्ट आंसर कीजिए सारे लोग। देखो यार, पालिताना मंदिर की जब भी बात करते हैं, it is a Jain temple. ये भैया एक जैन मंदिर है, याद होना चाहिए। और ये गुजरात के भावनगर में है, भावनगर के पास में ये स्थित है, एक जैन मंदिर है। माउंट आबू में भी भाई दिलवाड़ा के जैन मंदिर है, याद होना चाहिए। दिलवाड़ा के जैन मंदिर भी अगर पूछा जाएगा तो ये भी आपके माउंट आबू में है, ठीक है। उज्जैन जो है ये क्षिप्रा नदी के किनारे है, यहाँ पर कुंभ मेला भी लगता है, याद होना चाहिए। नासिक प्याज के अनियन उत्पादन के लिए सर्वोत्कृष्ट राज्य है, नंबर 1 राज्य है, गोदावरी नदी के किनारे स्थित है, ठीक है। Move to next question. Congress के किस अधिवेशन में त्यागपत्र देने के बाद में पंडित मोतीलाल नेहरू और दास मतलब चितरंजन दास ने स्वराज पार्टी की स्थापना की, और दोनों लोग 1923 में इलाहाबाद में, कहां पर भैया, इलाहाबाद में पार्टी बनाते हैं और उसका नाम रखते हैं स्वराज पार्टी, और पूरा नाम रखते हैं Congress Khilafat Swaraj Party, established by Motilal Nehru and Chittaranjan Das. And Chittaranjan Das was the chairman of Indian National Congress in 1922 at Gaya session, ठीक है भाई। यहां पर ये रिजाइन करते हैं और उसके बाद में मोतीलाल नेहरू के साथ में इलाहाबाद में स्वराज पार्टी की ये स्थापना करते हैं, ठीक है। त्रिपुरी में सुभाष चंद्र बोस अध्यक्ष हैं, त्रिपुरी में सुभाष चंद्र बोस अध्यक्ष हैं। सुभाष चंद्र बोस जिन्होंने फॉरवर्ड ब्लॉक की भी स्थापना की 1939 में, हरिपुरा सेशन के भी अध्यक्ष होते हैं 1938 में, त्रिपुरी सेशन के भी अध्यक्ष होते हैं 1939 में। अगला सवाल है भाई, एलसीडी का आविष्कार किसने किया? लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले, ये फुल फॉर्म है एलसीडी का। George H Hamillier, Nick Holonyak, Jack Kilby या क्रिस्टोफर लेथम साल्स, इनमें से किसके द्वारा एलसीडी का आविष्कार किया गया? आंसर करोगे। देखो यार, ये तो आईसी चिप्स बनाया है इन्होंने, क्रिस्टोफर लेथम साल्स ने कंप्यूटर का कीबोर्ड बनाया है, कीबोर्ड बनाया है, और जॉर्ज एच हेमिलियर ने एलसीडी का आविष्कार किया था। 6 वर्ष या 65 वर्ष की आयु तक जो भी पहले आता है, किसका कार्यकाल नहीं है, किसका कार्यकाल बच्चे नहीं है? बहुत महत्वपूर्ण सवाल। सीएजी भारत का पहला लेखा अधिकारी, आर्टिकल 148 से 151, इनका भैया 6/65 है कार्यकाल, तो ये तो आंसर नहीं होगा। अटॉर्नी जनरल अगर पूछा जाएगा, इनका कोई कार्यकाल निश्चित नहीं है, क्योंकि ये राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करते हैं इसलिए, बाकी इनका भी 6/65 हो जाएगा। ठीक है, अगला सवाल, किस राज्य ने मिल्खा सिंह के नाम पर पैराग्लाइडिंग क्लब खोलने की घोषणा की है? आंसर कीजिएगा। पैराग्लाइडिंग क्लब खोलने की घोषणा जो है वो किस राज्य के द्वारा की गई है भाई? मिल्खा सिंह जी के नाम पर। फ्लाइंग सिख के नाम से जाने जाते थे मिल्खा सिंह साहब, जिनके सुपुत्र भारत के जाने माने गोल्फ प्लेयर हैं जी मिल्खा साहब। और ये भाई पैराग्लाइडिंग क्लब ये हरियाणा सरकार ने, हरियाणा की अगर हम बात करते हैं 1966 में बना था भाई। यहाँ के प्रसिद्ध डांस है लुड्डी है, खेरिया है, हरियाणा के प्रसिद्ध डांस है। ठीक है भाई, मध्य प्रदेश का प्रसिद्ध डांस पूछा जाएगा तो एक मटकी याद रखिएगा, दूसरा स्वांग याद रखिएगा। भारत भवन मध्य प्रदेश में स्थित है, सोयाबीन का उत्पादन मध्य प्रदेश में होता है। अगला सवाल, विश्व पर्यावास दिवस जिसको अंग्रेजी में कहते हैं वर्ल्ड हैबिटेट डे, ये कब मनाते हैं? वर्ल्ड हैबिटेट डे 7 अगस्त या 12 अगस्त, 4 अक्टूबर या 12 मई, क्या आंसर होगा भाई? तो यार वर्ल्ड हैबिटेट डे ये 7 अगस्त तो नहीं होगा, 7 अगस्त को दो दिवस, पहला राष्ट्रीय हथकरघा दिवस, दूसरा राष्ट्रीय भाला फेंक दिवस। इसी दिन नीरज चोपड़ा साहब ने गोल्ड मेडल जीता था टोक्यो ओलंपिक। 12 अगस्त को भी दो दिवस, एक तो विश्व युवा दिवस, दूसरा विश्व हाथी दिवस।
दोनों 12 अगस्त को, ठीक है। 4 अक्टूबर को मनाया जाता है वर्ल्ड हैबिटेट डे। क्लियर है भैया सारे लोगों को? चलिए move to next question. Kalinga युद्ध अशोक ने अपने शासन के कितने वर्ष बाद लड़ा? बहुत बढ़िया सवाल है। कलिंग सबसे पहले पूछा जाए कहां था, तो आप कह सकते हो ये उड़ीसा में स्थित। कलिंग का युद्ध हुआ कब? 261 ईस्वी पूर्व में। कलिंग युद्ध से पहले का अशोक लड़ाकू अशोक है, जिसको बोलते हैं चंडा अशोक। एक ही आकांक्षा है कि साम्राज्य का विस्तार कर दो, अपना अधिकार होना चाहिए। कलिंग युद्ध में इतने सारे लोग मारे गए, इतने सारे लोग बंदी बनाए गए, बहुत रक्तपात हुआ। अशोक का मन द्रवित हो गया और उसने जीवन में कभी भी युद्ध न लड़ने की ठान ली, लेकिन चालाक बहुत है, अपनी सेना कभी नहीं विघटित की। और उसके बाद में धम्म, बुद्ध धर्म अपनाता है और धम्माशोक हो जाता है। ये अपने शासन के 8वें वर्ष लड़ता है 261 ईस्वी पूर्व। और इसकी जो वर्णन करता है 13वें शिलालेख में, यह कलिंग युद्ध का वर्णन करता है 13वें शिलालेख में, याद रखिएगा अशोक। अगला सवाल, तराइन का तीसरा युद्ध भैया कब हुआ? अमूमन लोग तराइन के पहला दूसरा पढ़ते हैं कि 1191 पृथ्वीराज चौहान मोहम्मद गौरी, 1192 पृथ्वीराज चौहान मोहम्मद गौरी, तीसरा कहां से आ गया? तीसरा मोहम्मद गौरी के दासों में नसरुद्दीन कुबाचा, यह बराबर ऐबक को भी डिस्टर्ब करता रहा, कभी दिल्ली में अधिकार नहीं करने दिया कुबाचा ने, और वही ये इल्तुतमिश के साथ करने की कोशिश करता है। इल्तुतमिश इसको सिंधु नदी में डुबा करके मारता है और यही युद्ध आपका तराइन का तीसरा युद्ध कहलाता है 1215। पहला 1191, दूसरा 1192। याद रखिएगा इल्तुतमिश एंड कुबाचा के बीच में तराइन का तीसरा युद्ध हुआ है। अगला सवाल, घाघरा के युद्ध भैया कब हुआ? घाघरा का युद्ध मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। घाघरा का युद्ध बच्चे कब हुआ? देखो, बाबर ने 26 में पानी पिया, 27 में बाबर ने खाना खाया, 28 में बाबर ने चांद देखा, 29 में बाबर घर पहुंचा और 30 में बाबर मर गया। पानीपत का युद्ध 1526, पानी से पानीपत का युद्ध, 1527 खाना से खानवा का युद्ध, 1528 चांद से चंदेरी का युद्ध, 1529 घर से घाघरा का युद्ध और 30 में बाबर मृत्यु हो गई। तो भैया घाघरा पूछा है तो क्या लगाओगे यार, क्या लगाओगे मेरे प्यारे विद्यार्थियों? 1529 प्रश्न का सही उत्तर है। क्लियर हुआ हाँ या ना? एक बार बता देंगे कमेंट सेक्शन में। और भैया शेयर कर दीजिए एक बार, सभी लोग जितने लोग भी जुड़े हुए हैं फटाफट से शेयर जरूर कर दीजिएगा। बाबर ने किस युद्ध के बाद गाजी की उपाधि धारण की? पानीपत, घाघरा, चंदेरी, खानवा। किसके बाद में पानीपत की उपाधि धारण की? आंसर कीजिए भाई।
देखो बहुत बढ़िया सवाल है, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है, बहुत ध्यान से समझोगे। बाबर ने खानवा के युद्ध के बाद में, जो बाबर और राणा सांगा के बीच में 1527 में होता है, इसके बाद में बाबर गाजी की उपाधि धारण करता है। पानीपत का युद्ध 21 अप्रैल 1526 को होता है और इसी युद्ध में बाबर दिल्ली सल्तनत के अंतिम शासक इब्राहिम लोदी को युद्ध भूमि में मार गिराता है। इसी के साथ इब्राहिम लोदी युद्ध भूमि में मारा जाने वाला दिल्ली का पहला सुल्तान भी बन जाता है। और इस युद्ध में विजय के बाद काबुल के प्रत्येक निवासी को एक चांदी का सिक्का देता है और कलंदर के नाम से वो बाबर जाना जाता है। ठीक है भाई, चलिए आगे बढ़ते हैं। हुमायूं की मृत्यु किस भवन में हुई? अमरकोट महल, दीनपनाह महल, लाल महल या किलोखरी महल? बताओगे भाई बाबर की मृत्यु बच्चे कहां पर हो, सॉरी हुमायूं की मृत्यु कहां पर होती है? देखो बहुत बढ़िया सवाल है। हाँ, बाबर के बारे में कहते हैं तो कहते हैं पिता की तरफ से तैमूर का पांचवा वंशज है, माता की तरफ से चंगेज खां का 14वां वंशज है, तो उसके अंदर तैमूर और मंगोलियन दोनों का ब्लड दौड़ रहा है बाबर के अंदर। हुमायूं दीन पनाह भवन में मृत्यु होती है कैसे? पुस्तकें पढ़ने का बहुत शौकीन है, जहां भी जाएगा पूरा चलता फिरता पुस्तकालय लेकर के जाता है। युद्ध लड़ने जाएगा, पूरा मूविंग सिटी, चलता फिरता शहर, उसमें पुस्तकालय भी होगा। अपने जीवन के अंतिम समय में कह सकते हैं कि पुस्तकें पढ़ रहा था भाई, कहां पर? दीन पनाह भवन में एक शेर मंडल पुस्तकालय है, वहां पर पुस्तकें पढ़ करके उतर रहा होता है लाइब्रेरी से, पैर स्लिप हो जाता है और वहीं पर हुमायूं की मृत्यु हो जाती है। तो लेनपुल कहता है हुमायूं जीवन भर लड़खड़ाता रहा और लड़खड़ाते हुए ही अपनी जान दे दी। दीन पनाह भवन, शेर मंडल पुस्तकालय, अमरकोट के राजा वीर साल के महल में। अकबर का जन्म होता है 1542 में, याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। यह बलबन से संबंधित है, ये किलोखरी जलालुद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी से संबंधित। आगे बढ़ते, अकबर ने किस अभियान के दौरान समुद्र के दर्शन किए? किस अभियान के दौरान अकबर ने समंदर के दर्शन किए? आंसर करोगे देखो, अकबर ने 1572 में गुजरात का अभियान किया और सबसे तीव्र गति से किया। उसी अभियान के दौरान इसने समंदर के दर्शन किए और इसी अभियान की स्मृति में फतेहपुर सीकरी में बुलंद दरवाजा भी बनवाया।
इसी अभियान की याद में बुलंद दरवाजे का निर्माण भी कराया। अगला सवाल है, अकबर के द्वारा मजहर की घोषणा भैया कब की गई? मजहर की बच्चे घोषणा कब की गई? देखो यार ऐसे याद रखो, 1562 में अकबर ने दास प्रथा समाप्त की, 1563 में तीर्थ यात्रा, 1564 में जजिया कर, 1580 में आईन दहसाला चला, 1582 में दीन इलाही, 1583 में इलाही कैलेंडर। ठीक है, तो मजहर क्या हो गया? 1579। 1583 में क्या हो गया? इलाही कैलेंडर हो गया। 1582 में क्या हो गया? दीन इलाही। अगला सवाल, बिहू डांस का आयोजन एक वर्ष में कितनी बार होता है? बिहू, ठीक, सत्तारिया, अंकिया नाट, महारास, नटपूजा, खेल गोपाल, बुगुरंबा, सब असम के नृत्य हैं। एक साल में 3 बार इसका आयोजन होता है। ठीक है, असम का है भाई। भारत के संविधान का कौन सा प्रावधान राज्यपाल को क्षमादान की शक्ति देता है? कौन सा आर्टिकल? राष्ट्रपति महोदय के पास में तो भैया आर्टिकल नंबर 72 से है राष्ट्रपति के पास में, तो ये तो आंसर होगा नहीं यार। 331 में 2 एंग्लो इंडियन नियुक्त करता था, अब है नहीं वर्तमान में राष्ट्रपति लोकसभा में। 333 से विधानसभा में राज्यपाल एक एंग्लो इंडियन नियुक्त करता है, तो ना ये होगा ना ये होगा, बचा क्या? 161। आपके प्रश्न का सही उत्तर हो गया राज्यपाल के पास क्षमादान की शक्ति आर्टिकल नंबर 161 में। बोलिए भाई, क्लियर हुआ? प्रवीण, धर्मेंद्र, सारे लोगों को यहां तक क्लियर है? कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई परेशानी तो बोल दोगे भाई। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है बच्चे, निम्नलिखित में से कौन महात्मा गांधी के संतान नहीं है? हरिलाल गांधी, रैदास गांधी, देवदास गांधी, मणिलाल गांधी। कौन सा महात्मा गांधी की संतान नहीं है? देखो महात्मा गांधी की अगर संतान की बात करोगे तो हमें कोड बनाए हैं MDHR, Manilal Gandhi, Devdas Gandhi, Harilal Gandhi, Ramdas Gandhi. Raidas लिखा हुआ है, ये गांधी के पुत्र नहीं है, रामदास है। फिर से मैं एक बार रिपीट कर दूं, मणिलाल, देवदास, हरिलाल, रामदास, तो रैदास नहीं है। ठीक है भाई। और इनके दत्तक पुत्र कौन है जिनको पांचवा पुत्र बोलते हैं? जमुनालाल बजाज को, ये भी याद रखिए। ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा? रैदास नहीं, रामदास। स्वांग किस राज्य के लोगों के द्वारा किया जाने वाला एक महत्वपूर्ण नृत्य है? स्वांग, देखो मुखौटा यहां का हो गया, असम के इतने सारे हो गए, हमने बताया था। स्वांग और मटकी कहां का हो गया? मध्य प्रदेश का। तो उत्तर क्या हो गया? मध्य प्रदेश। अगला सवाल है, लुसाई हिल्स किस राज्य से संबंधित है? मिजोरम, नागालैंड, उड़ीसा या अंडमान निकोबार? लुसाई हिल, बोलो भैया, लुसाई हिल जो है ये आपकी किस राज्य से संबंधित है? देखो यार बहुत बढ़िया सवाल है, ऐसा समझोगे यार, ये नॉर्थ ईस्ट का इस तरीके से मैंने मैप बना दिया। इसमें डफला पहाड़ी हो जाती है अरुणाचल प्रदेश में, मेघालय गारो खासी जयंतिया हो जाती है, मिजोरम को मिजो या लुसाई ये बोलते हैं, तो मिजोरम में हो जाएगी भाई लुसाई, ठीक है, और नागालैंड में नागा हो जाएगी। अगला सवाल है, नांदेड़ किस नदी के किनारे स्थित है? महाराष्ट्र में है भाई नांदेड़। गंगा, कृष्णा, गोदावरी या कोई नहीं? हमने कह दिया महाराष्ट्र में, खट से लगा दोगे भाई, खट से लगा दीजिएगा। जैसे हमने कहा महाराष्ट्र में है नांदेड़, आंसर कीजिएगा। देखो प्यारे विद्यार्थियों, नांदेड़ जो है वो भैया गोदावरी नदी, वृद्ध गंगा गोदावरी नदी, दक्षिण गंगा गोदावरी नदी, कृष्णा के किनारे विजयवाड़ा, अमरावती शहर, नागार्जुन सागर बांध कृष्णा नदी पर, ठीक है। गंगा सबसे लंबी नदी 2525 किलोमीटर, लेकिन भारत में 2510 किलोमीटर, ठीक है भैया। चलिए अगला सवाल, 1922 में कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? 1922 में, फटाफट आंसर करोगे भाई। देखो यार, जवाहरलाल नेहरू 1929 में पहली बार बनते हैं, चितरंजन दास 1922 में गया अधिवेशन में, मोतीलाल नेहरू भी नहीं, ये तो इनके साथ में बनाते हैं भाई स्वराज पार्टी। तो आंसर क्या हो जाएगा? 1922 में चितरंजन दास गया अधिवेशन में। सोराय खोबार किस भारतीय राज्य की पेंटिंग है? इसलिए इंपॉर्टेंट है भैया ये, क्योंकि ये जीआई टैग मिल चुका है इसको, और सोराय खोबार ये झारखंड की है भाई, ठीक है। उत्तर प्रदेश के गोरखपुर के टेराकोटा को भी जीआई टैग मिला था। विश्व दृष्टि दिवस, वर्ल्ड साइट डे, ये कब मनाया जाता है? 14 अक्टूबर, 12 मई, 8 अक्टूबर या 1 मई? बोलोगे भाई फास्ट, तेजी से सारे लोग भैया आंसर करते रहेंगे, शेयर जरूर कर दीजिएगा सेशन को अधिक से अधिक, फटाफट आंसर कीजिए। देखो यार बहुत बढ़िया सवाल है, विश्व दृष्टि दिवस अगर कभी भी पूछा जाए आप खट से लगाओगे यार 14 अक्टूबर, 8 अक्टूबर को वायुसेना दिवस, 1 मई को अंतरराष्ट्रीय श्रम दिवस। बालियारिक द्वीप समूह किस समुद्र में स्थित है? बालियारिक द्वीप समूह, बालियारिक द्वीप समूह की बात करेंगे तो ये आपका स्थित हो जाता है मेडिटेरियन सी में, कहां पर? भूमध्य सागर में, ठीक है। बाल्टिक कंट्रीज अगर कभी आपसे पूछे जाएंगे तो आप कहोगे L, Estonia, Latvia, Lithuania are Baltic countries, जो बाल्टिक के किनारे बाल्टिक सागर के हैं वो बाल्टिक कंट्रीज। महासागरों का क्रम पूछा जाए तो आप कहोगे पैसा code, Pacific Ocean, Atlantic Ocean, Indian Ocean, Southern Ocean, Arctic Ocean. ये आपका हो गया प्यारे विद्यार्थियों बड़े से छोटे महासागरों का क्रम हो गया। Now move to next question, Saint John's is capital of which country? ये सेंट जोन्स कहां की राजधानी है? डोमिनिक रिपब्लिक की या निकारागुआ, बहामास की या कोस्टारिका की? क्या करेक्ट आंसर होगा?
देखो भाई, यह प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा आपका कोस्टारिका। ठीक है भाई, बहामास की नसाऊ हो जाती है, याद रखिएगा। और Dominican Republic Saint Domingo, Bahamas Nassau, Costa Rica की सेंट जोन्स। अगला सवाल, पील कमीशन का संबंध किससे है? फटाफट आंसर करते जाइए, फास्ट शेयर करते जाओगे, आंसर करते जाओगे। देखो 1857 का विद्रोह हुआ, अंग्रेजों ने अपनी कमी को पहचाना, सेना में सुधार की जरूरत पड़ी, तो सेना में सुधार के लिए एक कमीशन आया, that was Peel commission, यानी कि it means related to 1857 revolt. Clear? 1940 is related to two most important events. The first is 17th October 1940, this is individual satyagraha, जिसको हम लोग व्यक्तिगत सत्याग्रह बोलते हैं। And the second is August offer, 8 August 1940। ठीक है, and 12th March 1930, it is called Dandi March, from Sabarmati Ashram to Navsari district, Dandi. Clear? 1854 is related to Wood Dispatch Commission. किससे रिलेटेड है? वुड डिस्पैच कमीशन से। Now move to next question. Gandhi Irwin pact जो हुआ, इसमें किसने मध्यस्थता की भूमिका निभाई? कौन मीडिएटर था? महात्मा गांधी थे, जिन्ना साहब थे, तेज बहादुर सप्रू या चितरंजन दास? बोलिए भाई, कौन थे? <clears throat> क्या आंसर होगा? कौन थे इनमें से जिन्होंने मध्यस्थता की भूमिका निभाई थी? और बेसिकली ये हुआ था आपका 5 मार्च 1931 को। कब हुआ? 5 मार्च 1931 को हुआ। और इसमें मध्यस्थ थे तेज बहादुर सप्रू। ये वही तेज बहादुर सप्रू हैं जो तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिया। एक तो इन्होंने लिया और दूसरा डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। दो ऐसे पर्सन हैं जिन्होंने तीनों राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में पार्टिसिपेट किया था। गांधी जी ने केवल सेकेंड में किया था। नेक्स्ट है the Arctic home in Vedas written by, ये किसके द्वारा लिखी गई? तो ये रिटर्न की गई है भाई बाल गंगाधर तिलक। बाल गंगाधर तिलक को हम लोग लोकमान्य भी कहते हैं। बाल गंगाधर तिलक के दो पत्र हैं, Kesari and Maratha. Kesari written in Marathi language and Maratha written in English language, याद रखिएगा। लाला लाजपत राय, इनकी जो डेथ होती है 1928 में होती है। ये जब साइमन कमीशन का विरोध करते हैं लाहौर में, उसके बाद घायल हो जाते हैं लाठीचार्ज में और इनकी बाद में मृत्यु हो जाती है। ठीक है। राजेंद्र प्रसाद को हम लोग देशरत्न कहते हैं, हमारे देश के पहले राष्ट्रपति हुए हैं और संविधान सभा के पहले स्थायी अध्यक्ष भी राजेंद्र प्रसाद साहब होते हैं। राजेंद्र प्रसाद साहब को भारत रत्न 1962 में प्रदान किया जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
लक्ष्मी बीमा कंपनी की स्थापना किसने की? Who founded Lakshmi insurance company? देखो जब भी हम लोग मॉडर्न इंडिया पढ़ते हैं तो फिनेंस वाले जितने कार्यक्रम हैं, जितने भी कार्य हैं, वो लालाजी जरूर चलाते हैं। पंजाब नेशनल बैंक लालाजी ने स्थापित की, लक्ष्मी बीमा कंपनी लाला लाजपत राय ने स्थापित की। एनी बेसेंट अगर बात करेंगे तो इनके दो पत्र हैं, न्यू इंडिया, कॉमनवेल्थ। एनी बेसेंट भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष हैं 1917 कलकत्ता अधिवेशन में। महात्मा गांधी जी 1924 में बेलगांव अधिवेशन में कांग्रेस में अध्यक्ष हैं। पंडित मदन मोहन मालवीय इनको महामना के नाम से जानते हैं। अगला सवाल, Anandwan was founded by, Anandwan की स्थापना किसके द्वारा की गई? Doctor Norman Borlaug, MS Swaminathan, Verghese Kurien, Baba Amte. फटाफट आंसर करते जाइए भाई, फास्ट बोलिए बच्चे। धर्मेंद्र, प्रवीण और जितने लोग जुड़े हुए हैं भैया, तेजी से एक बार आंसर जरूर करेंगे सारे लोग। बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है भैया, देखिए बेहतरीन क्वेश्चन है, आंसर कीजिए। बाबा आमटे, इनका एक आश्रम है महाराष्ट्र में, कुष्ठ रोगियों की सेवा करते हैं और इनको इसके लिए गांधी शांति पुरस्कार से भी नवाजा जा चुका है। शांतिवन इनका आश्रम है, याद रखिएगा, सॉरी आनंदवन, ठीक है। और ये है भाई बाबा आमटे साहब। वर्गीज कुरियन को दुग्ध क्रांति का जनक कहते हैं। 26 नवंबर को प्रतिवर्ष इनका जन्म दिवस मनाया जाता है राष्ट्रीय दुग्ध दिवस के रूप में और संविधान दिवस के रूप में, दोनों, ठीक है भाई। MS Swaminathan को हम लोग भारत में हरित क्रांति का जनक कहते हैं, नॉर्मन बोरलॉग को विश्व में हरित क्रांति का जनक कहते हैं। अगला सवाल है, चंद्रगुप्त मौर्य किसके फॉलोअर थे? बुद्धिज्म के, आजीवक के, हिंदुज्म के या जैनिज्म के? चंद्रगुप्त मौर्य मौर्य वंश का संस्थापक, अपने जीवन के अंतिम समय में एक जैन संत थे भद्रबाहु, उनके साथ चले जाते हैं श्रावण बेलगोल कर्नाटक। वहीं पर संलेखना, कायाक्लेश, जिसमें सब कुछ खाना पीना छोड़ देते हैं, उसी विधि से अपने प्राण त्यागते हैं। कौन? चंद्रगुप्त मौर्य साहब, जैन धर्म से रिलेटेड हो जाएंगे। इनका पुत्र है बिंदुसार। बिंदुसार ना जैन रिलीजन को फॉलो करता है ना बौद्ध को, वो आजीवक का अनुयायी है और आजीवक के संस्थापक होते हैं मक्खली पुत्र गोसाल, ठीक है, याद रहेगा। चलिए अगला सवाल है, प्रौद्योगिकी और विज्ञान संस्थान की स्थापना भैया किसके द्वारा की गई? प्रौद्योगिकी और विज्ञान संस्थान, इतिहास जब भी हम पढ़ते हैं तो एक इंस्टीट्यूट आता है, अब जो जाना जाता है बिट्स पिलानी के नाम से, ये वही है, घनश्याम दास बिरला का है भाई। किसका है? तो ये प्रौद्योगिकी और विज्ञान संस्थान के नाम से जाना जाता था, इसकी बिरला जी ने स्थापना की थी। अखिल भारतीय स्टेट्स पीपल्स कॉन्फ्रेंस किस नाम से जानी जाती है? अखिल भारतीय स्टेट्स पीपल्स कॉन्फ्रेंस को राधा स्वामी सत्संग, प्रजामंडल, जाट संघ या इनमें से कोई नहीं। क्या उत्तर होगा?
कौन पहले बुद्धिज्म फॉलो करते थे? बोलिए भाई फास्ट, बेहतरीन क्वेश्चन है। देखिए बोलिए भैया सारे लोग, बहुत बढ़िया सवाल है। देखो यार, अखिल भारतीय स्टेट पीपल्स कॉन्फ्रेंस से प्रजामंडल के नाम से जानते हैं। किसके नाम से? प्रजामंडल के नाम से हम लोग जानते हैं। निम्नलिखित में से किसे आईसीएस से बर्खास्त किया गया था? सत्येंद्रनाथ टैगोर, सुरेंद्रनाथ बनर्जी, रमेश चंद्र दत्त या सुभाष चंद्र बोस? किसको भाई आईसीएस से? हमारे देश में पहले आईसीएस हुए हैं 1863 में सत्येंद्रनाथ टैगोर पहले। सुरेंद्रनाथ बनर्जी को बर्खास्त किया गया था, ये असम में कलेक्टर भी रहे थे। ठीक है, इंडियन सिविल सर्विस भारत में होना बहुत बाद में, जब लोक सेवा आयोग बन जाता है 1926 में, तब होना यह शुरू होता। ठीक है, पहले लंदन एग्जाम देने जाना पड़ता था, आप सोचो इंग्लैंड में एग्जाम होता था। स्ट्रेची अकाल कमीशन किसके समय में गठित किया गया? स्ट्रेची अकाल कमीशन बोलोगे भाई, स्ट्रेची अकाल कमीशन किसके समय में गठित किया जाता है? Lord Minto second, Lord Lytton, Lord Ripon या लॉर्ड डफरिन? देखो भाई, स्ट्रेची अकाल कमीशन के बारे में अगर कभी भी हम लोग बातचीत करते हैं तो स्ट्रेची अकाल कमीशन बच्चे लॉर्ड लिटन, इसको ओवन मेरेडिथ भी कहते हैं। लॉर्ड रिपन को स्थानीय स्वशासन का जनक, पहली 10 वर्षीय जनगणना रिपन के समय में हुई, इल्बर्ट बिल रिपन के समय में आता है। डफरिन के समय में इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना होती है। डफरिन के समय में इलाहाबाद विश्वविद्यालय की भी स्थापना होती है। अगला सवाल है, विचित्र नाटक को किसकी आत्मकथा मानते हैं? गुरु हरगोविंद सिंह साहब, गुरु गोविंद सिंह साहब, गुरु अमरदास साहब या गुरु रामदास साहब? फटाफट आंसर कीजिए भाई, फास्ट बोलिए सारे लोग। विचित्र नाटक को हम लोग किसकी आत्मकथा मानते हैं? विचित्र नाटक को क्या आंसर होगा? देखो यार, विचित्र नाटक जो आत्मकथा है वो गुरु गोविंद सिंह साहब की है। गुरु गोविंद सिंह साहब ने खालसा पंथ की स्थापना भी की 1699 में। ठीक है, याद रहेगा। सिखों के अगर अंतिम गुरु की बात करते हैं, 10वें गुरु की बात करते हैं, गुरु गोविंद सिंह साहब होते हैं। गुरु हरगोविंद सिंह साहब को लड़ाकू सिख कहते हैं। इन्होंने अकाल तख्त बंगा की स्थापना की। लवन पद्धति गुरु अमरदास जी ने दी थी। लवन पद्धति मतलब सिखों और हिंदुओं के विवाह पृथक पृथक कराने की व्यवस्था लवन पद्धति कहलाती है। ठीक है भाई, याद रहेगा। गुरु रामदास जी ने अमृतसर शहर की स्थापना करवाई थी, गुरु रामदास जी ने। यहां तक किसी को कोई डाउट, कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई परेशानी तो आप लोग पूछ सकते हो भाई।
बोलिए, आगे बढ़ते हैं। ग्रांट डफ और कर्नल जेम्स टॉड ने कौन से इतिहास को लिखा? देखो, ग्रांट डफ और कर्नल जेम्स टॉड ने जो इतिहास लिखा, ग्रांट डफ जो थे वो मराठों के थे और जेम्स टॉड थे राजपूतों के इतिहासकार। यहां तक सबको क्लियर? अब प्यारे विद्यार्थियों कोई भी दिक्कत है तो आप लोग जरूर बताइएगा। और देखिए 13 को यानी कि 13 फरवरी को मॉर्निंग में 9:30 पर आप लोग जरूर जुड़िए मेरे साथ। एक बेहतरीन chsl का हम सारी टीम ने बहुत बेहतरीन क्लास एक डिजाइन किया है, तो आप सभी लोग भैया जरूर जुड़ेंगे, ठीक है। तो यहीं तक रखते हैं हम लोग क्लास को, जितने लोग जुड़े हुए हैं भाई हम लोग यहीं तक क्लास को रखते हैं और यहीं से हम लोग शुरुआत करेंगे आपकी, जितने लोग जुड़े हुए हैं। और देखिए एक बेहतरीन इंफॉर्मेशन हम हमेशा बताते हैं कि भैया इस टेस्ट में आप सभी लोग इनरोलमेंट कर लो अपना, शानदार जानदार प्राइज है, मेरे कोड से करिए, फ्री में इनरोलमेंट होगा, AB certain. 20 को टेस्ट दीजिए, शानदार जानदार प्राइज जीतिए, ठीक है। जितने लोग भी जुड़े हुए हैं, ये रिपोर्ट एंड विन आप लोग देख सकते हैं। सेशन अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को बच्चे सब्सक्राइब जरूर कीजिए। ओके, thank you everyone. जय हिंद, जय भारत। बढ़िया से रहें, सावधान रहें, सतर्क रहें, सुरक्षित रहें और मन लगा करके पढ़ते रहिए।